जय हिंद साथियों, इस वीडियो में साथियों हम लोग जानेंगे SUPERTET 2023-24 कब तक आने की संभावना है, उसके बारे में पूरा गहन विश्लेषण करेंगे। एकदम पूरा सटीक अनुमान के अनुसार हम लोग जानेंगे कि SUPERTET कब तक कराया जाएगा। तो साथियों सबसे पहले SUPERTET जो 2023-24 है इसके बारे में हम लोग समझेंगे कि यह कब तक कराया जा सकता है। तो साथियों सबसे पहले हम लोग पिछली जो भर्तियां हुई हैं उनके बारे में समझेंगे। तो साथियों जो 68,500 भर्ती आई थी 2018 में, जनवरी 2018 में इसका फॉर्म भरा गया था और अगस्त सितंबर में एग्जाम कराया गया और सितंबर अक्टूबर में यह कंप्लीट करा दिया गया था 68,500 की वैकेंसी। ठीक उसी प्रकार जो अगली आती है 2019 में सत्रहवीं लोकसभा के समय, सत्रहवीं लोकसभा के समय अप्रैल मई 2019 के चुनाव में उन्नीस हज़ार उनहत्तर हज़ार पद पर भर्ती आती है और इसका फॉर्म नवंबर में अप्लाई किया जाता है। फॉर्म इसका नवंबर में भरा जाता है और जनवरी में इसका एग्जाम कराया जाता है। यानी कितने महीने का समय मिलता है, एक महीने के समय में इसका एग्जाम करा लिया जाता है। एक से डेढ़ महीने के समय में इसका एग्जाम करा लिया जाता है फॉर्म भरने के बाद। उसी प्रकार साथियों हम लोग समझ सकते हैं कि जो सोलहवीं लोकसभा है इसका चुनाव अप्रैल मई 2024 में होने वाला है। और Uttar Pradesh में आप लोग जानते हैं कि लोकसभा सदस्यों की संख्या 80 है, यानी Uttar Pradesh में लोकसभा सीटों की संख्या 80 है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने जो भी अधिकारी हैं और मंत्री हैं उनको अपने पद का ब्यौरा देने का का कहा है, यानी 30 सितंबर तक अपने पद का ब्यौरा दें और जो भी रिक्तियां हैं, जितने पद खाली हैं, सभी पदों को भरा जाए, उन्होंने कहा है। तो काम जो है वह तेज़ी से चल रहा है। तो हम लोग साथियों मान सकते हैं कि 51,112 पद यानी 50,000 से अधिक शिक्षक भर्ती प्राइमरी स्तर पर आ सकती है, जिसका फॉर्म अक्टूबर से नवंबर यानी अक्टूबर के लास्ट वीक और नवंबर के थर्ड वीक तक फॉर्म आने की संभावना है, यानी अक्टूबर नवंबर के बीच फॉर्म आने की संभावना है। और इसका जो एग्जाम होगा वह दिसंबर जनवरी में करा लिया जाएगा। एग्जाम इसका दिसंबर जनवरी में करा लिया जाएगा, मार्च अप्रैल तक इसको फाइनल कर दिया जाएगा। यह एक अनुमान लगाया जा सकता है। यानी सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव से पहले सरकार चाहेगी कि जो 51,112 जो पद खाली है प्राथमिक स्तर पर उसको भरा जाए, ताकि जो 80 लोकसभा सीटों की संख्या है उस पर सर Uttar Pradesh में प्रभाव देखने को मिले। तो साथियों आप सभी लोग अपनी तैयारी को बेहतर और अच्छे से करते रहिए। आप लोग तैयारी करते रहिए। तैयारी कहाँ से करें साथियों? एनसीईआरटी किताब के माध्यम से आप लोग पढ़िए, बुक्स के माध्यम से पढ़िए, जो सिलेबस है पिछला उसको आप लोग पढ़िए, प्रीवियस पेपर जो 18-19 में हुआ था उसको आप लोग सॉल्व करिए, समझिए प्रश्न की प्रकृति कैसी है, कैसे प्रश्न पूछे गए थे, कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, और भी जो एग्जाम हुए हैं उन प्रश्नों को सॉल्व करिए। यानी प्राथमिक स्तर के जितने भी एग्जाम हुए हैं उच्च स्तर तक भी उन सभी एग्जाम के पेपर को आप लोग सॉल्व करिए और अपनी तैयारी को बेहतर करिए। तो साथियों आप लोग अपना टारगेट बांध कर चलिए, मान कर चलिए कि जनवरी तक, जनवरी से फरवरी तक आप लोगों का एग्जाम कराया जा सकता है। यानी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, चार से पाँच महीना, तीन से चार महीने का केवल समय मिलेगा आप लोगों को तैयारी करने के लिए। तो साथियों, तीन से चार महीने का समय बहुत है आप लोगों के लिए। आप लोग अपनी तैयारी को बेहतर और अच्छे से करें और अपना एक सीट सुनिश्चित करें, क्योंकि अगर इसमें अगर आप लोग नहीं होंगे तो भर्ती कब आएगी कब नहीं आएगी, पाँच साल सात साल कितना चला जाएगा कुछ अंदाज़ा इसका नहीं है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ जो भर्ती है वह 2019 में आती है, 2019 में आती है, अब 2024 हो गया, 2024 हो गया, यानी पाँच वर्ष हो गया। पाँच वर्ष के बाद भर्ती आती है। तो जिसका एज 35 है वह 40 हो जाएगा, जिसका 40 है वह 45 हो जाएगा, जो 25 है वह 30 हो जाएगा, जो 20 है वह 25 हो जाएगा। इसी प्रकार संख्या बढ़ती रहेगी और हम लोग बूढ़े होते रहेंगे। अतः आप सभी लोग अपनी तैयारी को फोकस होकर करिए। जो भी डिप्रेशन है, जो भी इधर उधर फालतू चीज़ें हैं, उन चीज़ों को नकारिए और अपनी तैयारी को बेहतर करिए। तो साथियों, इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक विद्यार्थियों तक शेयर करिए। तो मिलते हैं अगले, कमेंट करके आप लोग अपना सुझाव दें कि क्या आप लोग अपनी तैयारी कर रहे हैं, क्या आप लोगों को अनुमान लग रहा है भर्ती आने की, और अपनी तैयारी करने के लिए आप लोग इस यूट्यूब चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो साथियों, मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो के माध्यम से। तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, जय भारत।